विकास होना संभव नहीं है सर। उसके दिमाग में हमेशा अहिर गणे का जो कहा जाता है, लोग भोजपुरी में कहते हैं कि अहिर का दिमाग ठेहुना में होता है, तो उसका दिमाग ठेहुना में है, वो किस पर बोल रहा है उसको समझ में नहीं आ रहा है।
तो शुरुआत में तो मोदी और अमित शाह को पहले कह रहे हैं कि चोली बेचेंगे, अब हमारे देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री क्या चोली बेचेंगे? ऐसी स्थिति आ गई है चलने का।
ये जातिवाद है, जातिवाद है। और जब तक भारत से जातिवादी नहीं हटेगा ना तो भारत का कोसों दूर है विकास।
चिराग पासवान को कहा जा रहा है कि चोली बेचेंगे, क्या है ये?
अरे सर, उसका दिमाग का आकलन कीजिए ना कि भारत का प्रधानमंत्री को भी अपमानित कर रहा है वो व्यक्ति, जो इतना जानते हैं कि विश्व का बड़ा सबसे लोकतांत्रिक देश है भारत, और उस लोकतांत्रिक देश का प्रथम कुर्सी पर जो व्यक्ति बैठा है और उस पर मतलब कि ऐसे टिप्पणी जो व्यक्ति करता हो, अगर राजनीति के माध्यम से करता हो तो ऐसा शब्द बोला जाता है कि कटाक्ष बोला जाता है, न कि अपशब्द बोला जाता है सर।
प्रतिपक्ष बोला जाता है, उस बाद शब्द का अच्छा उपयोग हो सके,
हो सके, इसलिए कि राजनीति में पक्ष और विपक्ष का दोनों का महत्व, दोनों का महत्व है।
विपक्ष जरूरी है।
अगर पक्ष रहेगा केवल तो विपक्ष रहना अनिवार्य है, इसलिए कि लोकतंत्र में दो पहलू होते हैं, एक पक्ष होता है एक विपक्ष होता है सर, तो दोनों का रहना अनिवार्य है, इसलिए कि जनता की आवाज़ विपक्ष उठाता है, पक्ष नहीं उठाता है।
हर स्थिति में गाने में यही दर्शाया गया है कि लालू जी लालू जी चोली को खरीद रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। तेजस्वी जी नूपुर तेज, तेजस्वी जी को बड़ा दिखाया गया है, लालू यादव को बड़ा दिखाया गया है। यादव समाज को कहीं ठेका मिला है क्या बड़ा होने का?
आप जानते हैं ना, आप भी पत्रकार बंधु हैं सर, आप भी एडुकेटेड पर्सन हैं, तेजस्वी कितना पढ़ा लिखा है आप खुद जानते हैं, और वो ऐसे व्यक्ति को बड़ा दिखाया जाता है, तो ये जातिवाद नहीं है तो क्या है? अब भारत में जब तक जातिवाद नहीं हटेगा ना तो विकास होना तो मैंने अब सोचिए कितनी दूर।
अभी हम बक्सर के ज्योति चौक पर स्थित है और हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजेश जी हैं, जो इस इन दिनों काफी चर्चा में रह रहे हैं और इनसे हम जानेंगे कि क्या कुछ अगर प्रमोद प्रेमी इस तरीके के अश्लील गाना समाज में परोस रहा है तो क्या उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए कि नहीं?
सर आप जानते हैं, आप भी पत्रकार हैं सर, इस बात को आप भली भांति जानते हैं कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है सर, और लोकतंत्र में ऐसा है कि किसी भी व्यक्ति पर अपमानित जनक गाना या अपमानित जनक शब्द नहीं बोलना है, इसलिए कि उसके मतलब कि मन पर ठेस पहुंचेगा, दिल पर ठेस पहुंचेगा, और किसी भी व्यक्ति को आप अपने गाने के माध्यम से या कोई शब्द के माध्यम से ठेस नहीं पहुंचा सकते हैं सर।
माया जी के ऊपर जिस तरीके से माया जी को कहा गया है कि माया जी को नया तरीका से अखिलेश यादव रंगेंगे होली में, अब बुरा न मानो होली है, लास्ट में ये भी कहा गया है, क्या क्या मतलब है ये सब?
अच्छा, ये बात आप पूछे कि बुरा न मानो होली है, मैं प्रमोद प्रेमी से ये पूछना चाहता हूँ या जानना चाहता हूँ कि होली की परिभाषा पहले हमको बताएं कि होली क्या है सर।
हाँ, कुछ भी करिए, महिलाओं का जितना हो सके शोषण कीजिए, लेकिन बुरा न मानो होली है।
हम तो होली दिवाली को आप मानते ही नहीं हैं।
होली की बात नहीं है सर, ये बताइए कि क्या माया जी के साथ, मायावती जी के साथ जो जो पूरी दुनिया मायावती जी को अपना बहन मानती है, उस मायावती जी को इस तरीके से रंगने की बात की गई, क्या ये सही है?
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं भी मायावती जी को अपना बहन मानता हूं और मेरी बहन पर ऐसा चोट पहुंचाए कोई तो मुझे बर्दाश्त नहीं होगा सर, मुझे बर्दाश्त नहीं होगा। इसलिए कि मायावती जी ने मायावती जी ने जो भारत में लोकतंत्र को मजबूत की, बहुजनों के आवाज़ आवाज़ दी, बोलने की आवाज़ दी, और वैसे व्यक्ति पर कोई आवाज़ गलत उठाए ये हमसे बर्दाश्त नहीं होगा सर।
क्या लगता है प्रमोद प्रेमी इस तरीके का गलत गलत शब्दों का इस्तेमाल करके गाना निकालता है और गाना बड़ी हिट चलता है, क्या कारण?
चोली या काछा की इसमें बात कहाँ आती है? चोली काछा औरतों के अंदर की मतलब कपड़ा है, उसका नाम भी नहीं लेना चाहिए।
तो ये औरतों का कहीं ना कहीं शोषण किया जा रहा है।
आप नाम हम
नाम हम इसलिए ले रहे हैं सर कि हमें कहीं ना कहीं दर्द है और दुख है, इसलिए नाम लेना पड़ रहा है। कोई हमारी माँ बहन बेटियों को आ, महिलाओं के साथ अत्याचार कर रहा है तो क्या उसका नाम लेना जरूरी है कि नहीं है?
पत्रकार बंधु हैं तो आप आवाज़ उठा सकते हैं, ये तो लाजमी है सर।
हम्म। एकदम।
आवाज़ उठा रहे हैं, इसके लिए मैं तहे दिल से आपको धन्यवाद देता हूं कि वैसे व्यक्ति को सजा होना चाहिए, कड़ी से कड़ी सजा होना चाहिए।
हम्म।
प्रमोद प्रेमी को जेल के सलाखें होना चाहिए ऐसे शब्द को किसी व्यक्ति पर अगर टिप्पणी करता है तो।
और उसमें भी प्रमोद प्रेमी किसी नॉर्मल आदमी या किसी गांव गांव के किसी लोकल आदमी को नहीं टारगेट किया है, बल्कि हमारे देश के प्रधानमंत्री, हमारे देश के गृह मंत्री, हमारे देश के जो अभी बनने वाले मुख्यमंत्री हैं, सांसद बने हैं, उनके बारे में ऐसी गंदी गंदी बातें।
आपको मैं बता दूं कि मैं आरएसएस का कट्टर विरोधी हूं, फिर भी कोई व्यक्ति अगर प्रधानमंत्री पर अश्लील अभद्र शब्द का प्रयोग करे तो उस समय प्रधानमंत्री के पक्ष में मैं खड़ा हो जाऊंगा। इसलिए
प्रधानमंत्री तो आपका है ना, देश का प्रधानमंत्री है।
हाँ, तो मैं तो स्वीकार करता हूं कि मैं मेरा भी प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी जी, इसलिए कि मैं भारतीय हूं और भारत के प्रधानमंत्री हैं, तो मेरा भी प्रधानमंत्री है, भले मैं वोट न किया हूं उसका बात अलग है, लेकिन आप गलत शब्द का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। गलत शब्द का इस्तेमाल करना एक मंद बुद्धि का उदाहरण है सर, मंद बुद्धि का उदाहरण है। प्रमोद प्रेमी का दिमाग में ये बातें कहाँ से आई कि ऐसे हम गाना गा देंगे तो पब्लिक डोमेन में हमको पब्लिसिटी मिलेगी। तो पढ़े लिखे लोग आपको पब्लिसिटी नहीं देंगे, जो लौंडा नाच करता है, ड्रामा करता है, वो दे सकता है। हमारे जैसे एजुकेटेड पर्सन, मैं टीचर भी हूँ, शिक्षक भी हूँ और पत्रकार भी हूँ, पंचशील भारत नंबर वन का संपादक भी हूँ और टीचर भी हूँ, आपको बता देता हूँ। तो मैं इस शब्द का जो मतलब कि चोली काछा या मायावती जी को, बहन मायावती जी को, आदरणीय मायावती जी को ऐसे शब्द से नवाजा जाए, मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा।
क्या लगता है बक्सर के नेता जो बीएसपी के नेता हैं, भीम आर्मी के नेता हैं और भी कई समाज के नेता जो है, समाहरणालय ऑफिस अर्थात डीएम ऑफिस का घेराव करने वाले हैं कल। क्या लग रहा है, क्या गिरफ्तारी नहीं होगी तो घेराव जरूर होगा?
ये तो सही बात है, एकदम। अगर अगर उसको सजा नहीं मिलेगा तो मैं भी उनके समाहरणालय में पक्ष में खड़ा हो जाऊंगा। मैं भी जाकर, अगर मुझे भी सूचना मिली कि आज बहुजन समाज पार्टी के लोग वहां गए हैं तो मैं भी चला जाऊंगा।
गिरफ्तारी होनी चाहिए कि नहीं?
एकदम होनी चाहिए।
क्या छोटे-छोटे गायकों की केवल गिरफ्तारी होनी चाहिए?
नहीं, इस संसार में कोई छोटा और बड़ा नहीं होता है सर। अपने कर्म,
आपको पता होगा सर, प्रमोद प्रेमी बड़े स्टार हैं, प्रमोद प्रेमी बड़े स्टार हैं, लेकिन छोटे स्टार अगर, अगर इस तरीके का अभद्र गाना गाया होता तो अब तक सलाखों के अंदर होता, लेकिन प्रमोद प्रेमी अभी तक नहीं।
मैं भी शिक्षक हूँ, आपको कई बार बताया, और पत्रकार भी हूँ। हमारे समझ से प्रमोद प्रमोद प्रेमी बड़ा गायक नहीं है,
बड़ा गायक नहीं रहे तो क्यों नहीं जेल के अंदर गया अभी तक?
ये प्रशासन की कमी है। आप बोले ना तेजस्वी यादव, तो तेजस्वी यादव की अभी सरकार चल रही है, वो भी यादव एकदम एकदम मिली भगत है।
हाँ, क्या लग रहा है कि मिली भगत के किस कारण गाना है?
जातिवाद चरम सीमा पर है। अगर सबसे ज्यादा अगर जातिवाद करता है तो यादव भारत में करता है। पहले अपर कास्ट के लोग करते थे, लेकिन वो लोग अब दब गए हैं। और यादव जहाँ रहिएगा ना तो धकियाएगा आपको।
आपको नहीं लगता है कि राजपूत मतलब पवन सिंह और यादव मतलब खेसारी लाल, टुटुन लाल, टुटुन लाल यादव, प्रमोद प्रेमी लाल या, यादव, ये सभी लोगों का दबदबा और, और एक तरह से अश्लील गानों को परोसा जा रहा है, आपको नहीं लग रहा है?
एकदम गलत है, एकदम गलत है।
परोसा जा रहा है कि नहीं?
परोसा जा रहा है समाज को गंदा करने के लिए, अपमानित करने के लिए। समाज जो मतलब कि नई पीढ़ी के लोग हैं, हम लोग हमेशा मुख्यमंत्री बोलते हैं कि नई पीढ़ी के लोग, नई पीढ़ी के, तो हम लोग नई पीढ़ी के लोग हैं और हमसे जो छोटे बच्चे होंगे वो भी मतलब कि नई पीढ़ी में आएंगे, हमसे जूनियर जो होंगे वो क्या सीखेंगे। इन लोग समाज में गाना गाया जाता है, गीत संगीत बनाया गया है कि समाज को सीख मिले, लेकिन ये लोग अप, अपमानित जनक शब्द बोलकर समाज को गंदा कर रहे हैं।
इन लोगों को आरे, अरेस्ट किया जाना चाहिए कि नहीं?
एकदम होना चाहिए। पहले भी ही आपको मैं बता दिया हूँ अपनी बात कि प्रमोद प्रेमी को अब से दो चार दिन लेट हो गया, उसी दिन जेल के सलाखें होना चाहिए, उसी दिन जिस दिन गाना लॉन्च हुआ।
तो ये सारी बातें निकल करके सामने आ रही हैं, चूंकि ये बातें हैं और बातें तो होती ही रहेंगी, क्योंकि जब छोटे गायक हमारे अनुसार, सर के अनुसार नहीं, सर कह रहे हैं कि कोई छोटा बड़ा नहीं है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि अगर छोटे गायक हैं तो छोटे गायकों को अगर ऐसी गाना गाते हैं तो उनको तुरंत एफआईआर होता है और तुरंत जेल के अंदर भेज दिया जाता है। लेकिन अगर वही बड़े गायक हैं, उनकी पहुंच सरकार तक है, मंत्रियों तक है, सांसदों तक है, फिर भी उनको संरक्षण दिया जाता है और उनको सलाखों के अंदर नहीं डाला जाता है। यही कारण है कि जातिवादी और देश में जि, जिस तरीके से माहौल बनाया जा रहा है गाना को लेकर के, सोशल मीडिया साइट को लेकर के, इस पर रोक लगनी चाहिए कि नहीं? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।